और चलिए अब बात करते हैं गुर्जर मामले की। सरकार गुर्जरों समेत पांचों जातियों को एक फीसदी आरक्षण का लाभ दिलाने के लिए प्रतिबद्ध है और यही वजह है कि सरकार ने दो नोटिफिकेशन के जरिए स्पष्टीकरण जारी किया है। इसमें शैक्षणिक संस्थानों में प्रवेश और भर्तियों में एक फीसदी आरक्षण सुनिश्चित किया जा सके। तो 2016 से 2017 की भर्तियों में भी MBC का एक प्रतिशत आरक्षण का लाभ मिलेगा। इस खास रिपोर्ट में देखिए।
एक फीसदी आरक्षण को लेकर गुर्जर कोर कमेटी और कैबिनेट सब कमेटी के बीच हाल ही वार्ता हुई, जिसमें गुर्जरों ने समझौते की पालना के लिए सरकार को 24 घंटे का वक्त दिया। इसके बाद अब सरकार ने दो नोटिफिकेशन जारी किए हैं। इनमें से एक में ये बताया गया है कि बिना लाभ लिए MBC अभ्यर्थी मेरिट पर दाखिला ले रहा है तो उसे MBC वर्ग में नहीं, सामान्य वर्ग में ही माना जाएगा। और अगर इस तरह भी MBC को दाखिला नहीं मिला तो पिछड़े वर्ग के 21 प्रतिशत आरक्षण के कोटे में से विचार किया जाएगा। इसके बाद ही एक फीसदी आरक्षण के तहत प्रवेश पर विचार किया जाएगा।
गुर्जर सहित पांचों जातियों के लिए ईबीसी के साथ एसबीसी का ऐसे कुल मिलाकर के चौदह और पाँच उन्नीस परसेंट का एक विधेयक लाई और लाकर के लिए चौदह परसेंट ईबीसी और पाँच परसेंट एसबीसी का आरक्षण का विषय में बिल पारित कराया। बाद में वो हाईकोर्ट के द्वारा स्टे किया गया। 2017 में फिर एक बिल लेकर के आए जिसमें मोस्ट बैकवर्ड कास्ट के नाम से एक विधेयक को पारित किया। इसमें पाँच परसेंट का था, उसको फिर सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया गया और सुप्रीम कोर्ट ने उसमें जो मैंने कहा कि आपको पचास परसेंट से अधिक नहीं होना चाहिए, उसकी अपनी एक व्याख्या उन्होंने की। उसके आधार पर हमने एक परसेंट का आदेश निकाला।
इसी तरह सरकार की ओर से जारी दूसरी अधिसूचना में बताया गया है कि अलग अलग विभागों में बारह सौ बावन रिक्त पदों को प्रतीक्षा सूची से भरा जाएगा। तो एक अन्य अधिसूचना में 9 दिसंबर 2016 से 21 दिसंबर 2017 की भर्तियों में एक प्रतिशत आरक्षण के लिए एक्ट में संशोधन की कार्रवाई अभी प्रक्रिया अधीन है, जिसके लिए सामाजिक न्याय अधिकारिता विभाग ने अलग से आदेश जारी किया है। दरअसल पहले तो गुर्जरों की मांग पर एक्ट में संशोधन की कवायद की जा रही थी और इन भर्तियों के समय एसबीसी आरक्षण संबंधी आदेश था, लेकिन अब MBC के तहत एक प्रतिशत आरक्षण देने की कवायद की जा रही है, जिस पर डीओपी मशक्कत कर रहा है।
माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने इस बारह सौ बावन की सीमा को तय करते हुए जो उस समय तक जो विभिन्न विभागों का आंकड़ा लेकर हमने पेश किया था, Rajasthan सरकार को इनको नियुक्ति देने का किया और नियुक्ति के लिए उन्होंने कहा कि सर्वोच्च न्यायालय के निर्णय के अध्याधीन रहेंगी। हमने उसके तहत उनको नौकरी बारह सौ बावन लोगों को दी। उसमें इन सब के बीच में भी ये एक परसेंट देना और सब कुछ विषय ऐसे थे जिन विषयों को प्रक्रियात्मक होने के कारण से आदेश उनके नहीं निकल पाए थे।
बहरहाल, गुर्जरों ने भले ही समझौते की पालना के लिए सरकार को 24 घंटे का अल्टीमेटम दिया हो, लेकिन सरकार ने कुछ घंटों में ही नोटिफिकेशन के ज़रिए स्पष्टीकरण जारी कर दिया है, जिससे साफ़ ज़ाहिर हो गया है कि सरकार MBC वर्ग को एक फ़ीसदी आरक्षण का लाभ दिलाने की हर संभव कोशिश कर रही है। Rituraj Sharma, First India News, Jaipur.